तो स्वागत है आपका हमारे youtube channel KR Exam में। दोस्तों, झारखंड में नियुक्ति प्रक्रिया जो है वो शुरू हो चुकी है, जिसके बारे में इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो आप लोग पूरा वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और इससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा लीजिए ताकि आपको झारखंड के सभी भर्तियों की जानकारी सबसे पहले मिल सके। दोस्तों मैंने इस समय आज के प्रभात खबर के न्यूज़पेपर को ऑन कर रखा हूं, तो चलिए देखते हैं इसमें क्या बताया जा रहा है। देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि रोजगार व नियुक्ति का साल बनाने का है संकल्प हेमंत, ये हमारे मुख्यमंत्री जी का कहना है। ठीक है, चलिए देखते हैं इसको पूरा डिटेल में इसमें क्या बताया जा रहा है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले बोल रहा है कि हमारी सरकार ने वर्ष 2021 को रोजगार और नियुक्ति का साल बनाने का संकल्प लिया है और युवाओं को रोजगार देने पर सरकार का विशेष विशेष फोकस है। ठीक है, अब आगे बोल रहा है कि यह बात मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को कही है। तो कल की डेट में ये बात कहा गया है। अब आगे बोल रहा है कि उन्होंने कहा कि छठी जेपीएससी विवादों में रही थी और पिछली साल पिछली सरकार जो है वो एक भी जेपीएससी की परीक्षा पाँच साल में नहीं आयोजित करा सकी। उसके बाद आगे बोल रहा है कि इस पर इस सरकार ने चंद दिनों में मतलब 19 सितंबर से जेपीएससी की परीक्षा ली और युवाओं का भविष्य की जो है रास्ता खोलने का काम किया है। ठीक है, अब आगे देखिए, आगे बोल रहा है कि सीएम ने कहा कि सीएम ने कहा कि खेल और खिलाड़ियों का विकास के लिए खिलाड़ियों के विकास के लिए भी सरकार प्रयासरत है और 40 खिलाड़ियों को सीधा नियुक्ति देकर सरकार ने अपनी प्रति प्रतिबद्धता दिखाई है। ठीक है, उसके बाद आगे देखते हैं आगे क्या बताया जा रहा है। अब आगे यहाँ पर बोल रहा है कि मौके पर मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि इस राज्य के इस राज्य के बनने के बाद 20 साल तक बाहरी मा, मानसिकता वाले लोगों लोगों ने सरकार चलाई और व्यवस्थाएं प्रभावित की और गलत नियमावली बनाकर पिछली सरकार ने झारखंड वासियों मूल निवासियों, ठीक है, उसके बाद आगे बोल रहा कि भावना के साथ खिलवाड़ किया है और वर्तमान सरकार ने नई नीतियां और नए कानून बनाकर गलत मंसूबे को सफाया कर रही है। ठीक है, अब आगे बोल रहा है कि हम नए नए कानून झारखंड झारखंड के हित में बना रहे हैं और इसे राज्यवासियों को वर्तमान और भविष्य के लाभ मिलेगा। और मौके पर मुख्यमंत्री ने दुमका की धरती पर जो है सोना सोवन, जहाँ पर और डिटेल जो कुछ भी बताया गया, वहां पर जो कुछ भी हुआ था वो सब बताया गया। तो दोस्तों नियुक्ति प्रक्रिया जो है वो शुरू हो चुकी है। ठीक है, मतलब अभी जेपीएससी का परीक्षा करा लिया गया और जल्द ही सारी भर्तियां जो है वो एक एक करके आएगी और जैसे जैसे नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा तो सबसे पहले आपको जानकारी मिलते रहेगा। इसीलिए यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े रहिए ताकि आपको सभी भर्तियों का जानकारी सबसे पहले मिल सके।